ए शंभू, तेरा भक्त फिर से तेरे पास आ रहा है। जय शिव शिव शंभू, जय शिव शंभू, जय शिव शंभू। अपना हथियार उठाओ और जय शिव भोलेनाथ, जय शिव शंभू।
जय शिव शंभू।
दोस्तों शिव जी की अपने ऊपर इतनी कृपा है, लास्ट मंथ उन्होंने हमें केदारनाथ जी के दर्शन करने बुलाया और साथ में बद्रीनाथ जी के दर्शन करने के लिए बुलाया। फिर श्री तुंगनाथ का भी प्लान था बट वो ड्रॉप हो गया। तो इत्तेफाक से देख लो नेक्स्ट मंथ ही उन्होंने हमें यहाँ पे बुला लिया। अगर सात आठ बजे से पहले आते हैं तब तक यहाँ कोई गवर्नमेंट ऑफिशियल नहीं बैठा होता है, बट वो खुद ही मना करते हैं कि ऊपर मत जाओ, ऊपर जानवर वगैरह हो सकते हैं। अगर आप सात आठ बजे के बाद आते हो फिर गवर्नमेंट ऑफिशियल बैठे होंगे, फिर आपकी पर्ची कटेगी। बाई चांस अगर आप पर्ची वगैरह नहीं लेके जाते और रास्ते में आपको आते गवर्नमेंट ऑफिशियल्स पकड़ लेते हैं, लाइक आर्मी वाले या पुलिस वाले, तो आपका शायद चालान भी कट सकता है। इसमें कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस है, लाइक आपने शॉर्टकट नहीं पकड़ना है, जो पाथ बनाया गया उसी से चलना है, जानवरों को हार्म नहीं करना है, स्पीकर नहीं चलाने, ऐसे कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं जो आपको मैंडेट है फॉलो करने। वैसे भी as a human being, as a nature lover, हमें खुद भी नेचर को प्रिजर्व करने में हेल्प करनी चाहिए। कूड़ा करकट ना फैलाएं, पानी अपना लेके जाएं, पानी की बॉटल्स ऊपर नहीं मिलेंगी, पानी और खाने पीने का सामान नहीं मिलेगा, तो आप अपना सामान खुद ही कैरी कर कर लेके जाएं। ए शंभू, तेरा भक्त फिर से तेरे पास आ रहा है। थोड़ी सी थकावट जरूर महसूस हो रही है, पर तेरा प्यार, तेरा आशीर्वाद मुझे इतना हौसला देता है कि मैं बिना रुके बिना थके आऊंगा। जय शिव शिव शंभू। तो श्री तुंगनाथ जी के ट्रैक की थोड़ी सी चढ़ाई करने के बाद आपको एक बड़ा ही सुंदर और आकर्षित व्यू देखने को मिलेगा, खाली मैदान देखने को मिलेगा जो कि शानगढ़ वैली में भी देखने को मिलता है, और उसका कुछ नज़ारा इस तरह से है। थोड़ा सा हम अभी ऊपर आए हैं, अप्रोक्सीमेट वन किलोमीटर हम ऊपर आए होंगे। यहाँ पर एक खूबसूरत मैदान देखने को मिल रहा है और यहाँ पर एक दो शॉप्स भी देखने को मिल रही हैं। I guess home stage भी हैं यहाँ पर। वैसे तो मैं प्रेफर करूँगा कि आप ब्रेकफास्ट कोई हल्का फुल्का करके आएँ ताकि आप थोड़ा सा एनर्जेटिक फील करें, क्योंकि ये जो ट्रैक है it will consume lots of energy. क्योंकि हमें पता है हमने ब्रेकफास्ट नहीं किया, जस्ट चाय पिए, बिस्किट खाएं और हम चल पड़े पागलों की तरह। क्योंकि शिव भक्त पागल ही होते हैं, जो शिव का भक्त है वो पागल है, दुनियादारी से उसको कोई मतलब नहीं है, कोई इसका लेना देना नहीं दुनियादारी से। हिम्मत तो इसकी है, ये छोटा सा बच्चा हिम्मत करके आ रहा है। Hello Chhotu, hi, how are you,
I am fine.
what's your name buddy?
Summer Kaushik.
Samar Kaushik. कहाँ से आए हो?
Delhi.
Delhi से। अकेले आ गए?
नहीं, मम्मी पापा पीछे।
किसके साथ आए हो? कहाँ है मम्मी पापा आपके? अच्छा, पीछे छोड़ दिया आपने मम्मी पापा को। आई रहा आप तो क्रिश हो यार। हर हर महादेव।
हर हर महादेव।
आय हाय, दिल जीत लिया इस लड़के ने।
Credit also goes to my shoes, my trekking shoes, जिन्होंने मेरा बड़ा साथ दिया है। इनका ऑलमोस्ट सिक्स्थ ट्रैक होगा इन शूज़ के साथ एंड टू बी ऑनेस्ट बड़ी हेल्प कर रही है मेरी। अब तो टूटने भी वाले हैं।
तो जो शिव रूप होगा वो नहीं होगा।
हम्म
तो सारे हो गए, एक रह गए।
हम्म
और पांडव समझिए सारे भाई दौड़ गए पीछे से।
हम्म
तो युधिष्ठिर जी की ये उंगली लगी थी उनकी पूंछ पे सिर्फ, तो महिष रूप में शिव के वहीं पे खंडित हो गए थे, पूरे टुकड़े टुकड़े हो गए थे।
हम्म। अच्छा। हाँ हाँ।
तो यहाँ से ऊपर का जो हिस्सा है ये नेपाल में है, पशुपतिनाथ में चतुर्मुख शिवलिंग जिसकी वहाँ पूजा होती है।
ओ। हाँ हाँ हाँ। हम्म।
यहाँ से नाभि से नीचे का हिस्सा इंडिया में है।
नीचे।
तो पांच केदार है मैम, केदारनाथ में इसकी पूजा होती है चेस्ट की,
हाँ हाँ। हम्म हम्म
और मदमहेश्वर में नाभि की पूजा होती है जो द्वितीय केदार है।
हम्म हम्म।
तुंगनाथ में बाजू की पूजा होती है यहाँ,
बिल्कुल सही
अच्छा।
रुद्रनाथ में इस फेस की पूजा होती है जो ये फेस है।
हम्म हम्म हम्म।
और जहाँ हम जोशीमठ गए थे वहाँ पे कल्पेश्वर पड़ता है, वहाँ जटा की पूजा होती है। तो ये शिव का रूप है।
अच्छा।
हाँ,
तो लेकिन आपने बोला था अ, ऊपर का भाग तो नेपाल में जो
यहाँ से ऊपर का हिस्सा, तो ये पंच जो पूजा होती है ना इन भागों की, ये पूजा यहीं होती है।
हम्म हम्म।
जो रुद्रनाथ में है तो शिव की गर्दन यूं है हल्की सी।
अच्छा।
जब कल हम गोपीनाथ गए थे ना, शायद आपने, मैंने बोला था वो तुंगनाथ की फोटो, वो रुद्रनाथ की फोटो, हाँ वो है।
हम्म हम्म हम्म, हाँ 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 हाँ। आप बताए थे, हाँ।
सर। हम वहाँ पे लिखा था कि भीम जी ने उनको पकड़ लिया था पीछे से बैल को।
नहीं, भीम जी तो नहीं थे क्योंकि धर्मराज युधिष्ठिर ही थे ना, वही टच कर सकते थे शिव को, तो वही सत्यवादी वहीं से।
अच्छा अच्छा, तो वहाँ पे जहाँ भी लोकल से पूछो वो कह रहे भीम जी ने पकड़ा था।
हाँ नहीं, कहानी तो हमें तो जो पता है, हमें महिष रूप में यही था, क्योंकि पहले पशुपतिनाथ में ऐसा क्षेत्र, वो केदारनाथ से लोग पैसा डालते थे तो पशुपतिनाथ निकलता था।
रजिस्टर वो धर्मराज तो वही थे ना।
अच्छा, कहाँ पे?
हाँ, और केदारनाथ में जो शिवलिंग है ना, उसकी महत्ता क्या है कि आप एक किलो घी लेके जाइए, अभी तो नहीं जाने देते हैं वो, आप पूजा की थाली लोगे उसमें थोड़ा घी रहता है, तो वो पूरा घी आप उस पत्थर पे लगा लीजिए।
हाँ जी, ओके,
आप घर में भी घी लगाते होंगे हाथ में तो चिपचिपापन नहीं जाता है, लेकिन आप वहाँ करेंगे ना और पाँच मिनट के लिए आप दरवाज़ा क्रॉस करके आएंगे, आपके हाथ सूखे हुए मिलेंगे।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी। अच्छा जी, हम अभी होके आए हैं पिछले महीने केदारनाथ और बद्रीनाथ गए थे।
ये खासियत है। केदारनाथ टच कर रहा था उसने,
करने नहीं देते,
नहीं, रश ही बहुत था, टच ही नहीं
नहीं किया होगा।
बहुत ज़्यादा रश था।
करने दिया उन्होंने।
अब तो उन्होंने चांदी की बाढ़ लगा दी ना।
हाँ जी हाँ जी, बिल्कुल सही।
महत्ता वही है, लोग पहले लोग घी लगा के अपने बदन रगड़ते थे, लेकिन बिल्कुल बदन पे घी नहीं लगता, अभी भी नहीं लगता है।
अच्छा जी, ओके
अभी भाई आप लगाओगे तो जैसे दर्शन करके बाहर आओगे हाथ ड्राई।
ओके, शुक्रिया सर, जय शिव शंभू। और बकेट लिस्ट में मेरी एक ये भी डेस्टिनेशन थी और ये भी कवर करूंगा और बकेट लिस्ट में चेक डाल दूंगा। शुक्रिया Bholenath, thank you so much. दोस्तों, ट्रैकिंग करने के साथ साथ नेचर को एंजॉय करने के साथ साथ हमारे कुछ और भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बनती हैं, लाइक ये रैपर्स वगैरह, आप कुछ भी खाओगे, कुरकुरे वगैरह, ये जो मेरे फ्रेंड्स वगैरह थे वो पीछे छोड़ के थे तो मैंने उठाया। अब उठा के इसको मैं अपने ये जो कोई भी आपका साइड बैग या जैकेट की जिप वगैरह उसमें आप ऐसे डाल सकते हैं बीच में, ठीक है। ऐसे कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होने चाहिए नेचर प्रिजर्व करने के लिए, ज़रूर फॉलो करें। Thank you.
कई मीलों का सफ़र तय करके और खूबसूरत वादियों को निहारते हुए एक जगह पर पहुँचे हैं जहाँ से हमें खूबसूरत मंदिर दिख रहा है। तो दोस्तों वहाँ रहते हैं मेरे और आप सबके प्रिय महादेव, वो उनका मंदिर है।
तो दोस्तों, मंदिर के करीब पाँच सौ मीटर की दूरी पर ही एक आकाश कुंड स्थापित है जो कि इस वक्त बंद पड़ा था, पर सुनने में आता है कि इस कुंड में भी गर्म पानी निकलता है। फिर मंदिर के कपाट बंद होने के कारण हम मंदिर के बाहर से ही दर्शन करते हैं और आगे Chandrashila की ओर प्रस्थान करते हैं। रास्ते में काफ़ी सुंदर व्यू पॉइंट्स आते हैं जहां पर आप फोटोज़ और वीडियोस क्लिक भी कर सकते हैं।
It's been almost twelve P M and हमने तीन से चार घंटे में ये ट्रैक कंप्लीट कर लिया है। बट अभी यहाँ से मंदिर से जो Chandrashila का ट्रैक है वो सिर्फ और सिर्फ एक किलोमीटर का है। बट वो एक किलोमीटर मैं आपको दिखाऊं कहाँ से, हम अभी यहाँ पर हैं और यहाँ से जाना है हमने, वहाँ से होते हुए वहाँ से होते हुए वहाँ से होते हुए उस वो जो टॉप की चढ़ाई है ना, वो जो टॉप हिल दिख रही है, वो टॉप हिल से पीछे एक मंदिर है, वहाँ तक हमने जाना है। और दोस्तों ये देख के लग नहीं रहा कि ये एक किलोमीटर है, भगवान सीरियसली पता नहीं कहाँ कहाँ बसे हुए हैं। ये जो रास्ता है ना अभी जिस पर मैं चल रहा हूँ, ये रास्ता त्रिउंड और खीर गंगा से भी टफ है। ये जो रास्ता है, कच्ची टाइलें हैं, कच्चे पत्थर हैं, कोई भी रास्ता डेडिकेटली नहीं बनाया गया। यहाँ देख सकते हैं आप, चढ़ना तो फिर बंदा चढ़ सकता है ध्यान से, बट उतरते वक्त ऐसे भी किसी बंदे के पैर वगैरह स्लिप हुए तो सीधा यहाँ से नीचे खाई में भी जा सकता है। तो दोस्तों ये जो जिगजैग वाला रास्ता है, कह रहे सिर्फ एक किलोमीटर का है, but it's more than two kilometre. और हमें तीन चार बंदों ने सजेस्ट कर दिया कि ये वाले रास्ते से सीधा जाओ आप, और वो जो आपको टॉप पर दिख रही है ना, वो देखिए वहाँ पर Chandrashila है और वहाँ पे चंद्रमा भी दिखने लग गया पीछे। मैं ऊपर जाके आपको क्लियरली जरूर दिखाऊंगा। तो अभी हम शॉर्टकट से जा रहे हैं। भोले ओ भोले, इतनी दूर क्यों बैठे हो आप?
और फिर जल्दी से पहाड़ के टॉप पर पहुंचकर वहां पर स्थापित मां गंगा धाम मंदिर के दर्शन करते हैं।
और वहाँ से दिख रही खूबसूरत वादियों का आनंद लेते हैं। पुरानी कथाओं के अनुसार रावण की हत्या के बाद राम जी ने यहाँ पर प्रायश्चित किया था और लोकल्स ये भी कहते हैं कि चंद्रदेव ने भी यहाँ पर तपस्या की थी अपने श्राप से मुक्ति पाने के लिए।
ट्रैक इतना ज़्यादा डिफिकल्ट था कि हमने सुबह से ब्रेकफास्ट भी नहीं किया था, चाय और मैगी के भरोसे चल रहे थे। इस कारण मेरा काफ़ी ज़्यादा हेडेक होने लग गया। टू बी ऑनेस्ट, सच बताऊंगा, everything will be true. Trek काफ़ी डिफिकल्ट है। ट्रैक की डिस्टेंस चाहे फोर किलोमीटर्स है, बट ट्रैक की डिफ़िकल्टी काफ़ी ज़्यादा, ट्रैक काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट है। एंड ट्रैक का डिस्टेंस तो मैंने ऑलरेडी आपके साथ मेंशन कर दिया था, like to Tungnath it's four kilometre and उसके बाद Chandrashila तक टू किलोमीटर का ट्रैक है। तो मेंटली एंड फिजिकली आप प्रिपेयर होके आएँ तभी अच्छा रहेगा आपके लिए। मैं सीधा मतलब जॉब से यहाँ पर आ गया था शिफ्ट लगा के, तो लास्ट चार दिन से तो मैं सिर्फ डेली के तीन और चार तीन चार घंटे ऐसे सो रहा हूँ। यही कुछ स्ट्रगल्स होते हैं यार जब आप साथ में जॉब भी कर रहे हो और साथ में आपको अपना पैशन भी फॉलो करना है। बाकी ठीक है दोस्तों, आपसे इजाज़त चाहता हूँ, मिलते हैं ऐसे किसी एंटरटेनिंग और इन्फॉर्मेटिव ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए ध्यान रखिए, स्वस्थ खाइए, स्वस्थ रहिए, भारत माता की जय। साइड हो।